We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Hello guys, स्वागत है आपका। तो वीडियो के पहले ही आपको ये अंदाज़ा लग गया होगा कि ये one of the most wanted video है मेरी चैनल की। तो मैंने सोचा इसी बहाने व्यूज़ ही आ जाए। वेल eternals, Avengers और डीसीयू की जस्टिस लीग सच में एकदम ओपी टीम्स है। वेल यहाँ मैं बस मेन फीड्स और मूवीज़ वाले वर्जन की ही बात करूँगा, जिससे कि वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो और सही भी लगे। तो गाइस चलिए अब इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं जस्टिस लीग की। तो उसमें है Batman, Superman, Wonder Woman, Cyborg, Flash और एक्वामैन। जहाँ इस ग्रुप को मेनली लीड बैटमैन ही करता है, और ऐसा मैंने इसलिए कहा क्योंकि प्लान्स उसके ही होते हैं, ड्यूटीज़ वही डिवाइड करता है कि कौन किससे लड़ेगा, कौन डाइवर्जन क्रिएट करेगा, मेन विलन को कौन रोकेगा। इसके अलावा खर्चा पानी, प्लेन, गाड़ी, हथियार, खाना पीना सबका खर्चा बैटमैन ही उठाता है और उठाने की काबिलियत भी रखता है। आखिर वो एक बिलियनियर है। प्लस बैटमैन डीसी यूनिवर्स का सबसे बड़ा डिटेक्टिव तो है ही, लेकिन वो एक ज़बरदस्त फाइटर है जो kick boxing, taekwondo, karate, ninjutsu, judo और लगभग बहुत सारे मार्शल आर्ट्स की हुनर रखता है। और इसी के साथ बैट्सी की प्रिपरेशन टाइम और प्लानिंग के सामने सुपरमैन जैसे बड़े कैरेक्टर घुटने टेक चुके थे। आखिर बैकअप प्लान जो रखता है बैटमैन, जो उसे बहुत बड़ा एडवांटेज देता है। साथ ही वंडर वुमन एक डेमी गॉड है जिसके ब्रेसलेट्स के कोलिजन से ही एक ह्यूज साइज की एनर्जी फॉर्म होती है जो अपने ओपोनेंट को मार सकता है। यह कैरेक्टर गॉड लेवल का है तो वो हैवीली इंजर्ड हो जाएगा। प्लस स्वॉर्ड और शील्ड की मास्टरी है, लेकिन स्ट्रेंथ वो सुपर ह्यूमन लेवल की ही रखती है जो टैंक्स तक को थ्रो कर सकती है। और रिफ्लेक्सेस और स्पीड भी काफ़ी सुपर ह्यूमन है जिसके थ्रू मशीन गन्स तक के बुलेट्स को रोक दे या डॉज कर ले। यहाँ तक वो सुपरमैन और स्टेपनवुल्फ जैसे पावरफुल कैरेक्टर्स के सुपर हिट्स झेल जाती है विदाउट एनी माइनर इंजरीज। या बात करें फ्लैश की, तो ये बंदा लाइट की स्पीड से ही फास्ट है, जो स्पेस टाइम कंटिन्यूअम को ब्रेक करके टाइम ट्रेवल तक कर सकता है। वहीं टाइम को रिवाइंड करके दोबारा सब ठीक भी कर दे। और इसी टॉप स्पीड में आते हुए इसका एक टैकल किसी को भी डिस्ट्रॉय कर देगा, या इतनी स्पीड से भागने पर वो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करके मदर बॉक्स तक को चार्ज कर सकता है। प्लस पीक ह्यूमन की ड्यूरेबिलिटी और ह्यूमन स्ट्रेंथ है इसके पास, लेकिन बैटल स्किल्स अभी उतनी डीसीयू में दिखी नहीं, पर तब भी बंदा इंटेलिजेंट है और ज़बरदस्त हीलिंग फैक्टर रखता है। आगे बढ़े एक्वामैन की तरफ, तो भाई एटलांटिस का किंग है जिसकी ट्राइडेंट पूरे एटलांटिस को ही कंट्रोल करने के केपेबल है। प्लस उसके थ्रू वो ओम के ट्राइडेंट को भी तोड़ चुका था, मगर स्टेपनवुल्फ के अगेंस्ट उसके पास उसके माँ का ट्राइडेंट था जो काफ़ी पैराडेमंस को पेनिट्रेट करने से लेकर स्टेपनवुल्फ को भी हिट्स दे चुका था। और तो और वो टनल में पानी को भी रोक पाया। वेल एक्वामैन एक बेहतरीन फाइटर है जिसे खुद वल्को ने ट्रेन किया है और एट लास्ट उसने ओम को भी बीट किया, जो बचपन से फाइटिंग एबिलिटीज़ की ट्रेनिंग लेते हुए बड़ा हुआ था।
वहीं साइबॉर्ग खुद कंप्यूटर का भी बाप है जो अपने हिसाब से किसी भी मशीन को मैनिपुलेट करने की कैपेबिलिटी रखता है, जिसने मदर बॉक्स तक को खोल दिया या फिर मदर बॉक्स को यूनाइट होने तक से रोक पाया। प्लस वो पावरफुल एनर्जी ब्लास्ट कर सकता है या आर्म्स को एक शील्ड या किसी भी वेपन्स में ट्रांसफॉर्म कर दे। Plus flying capabilities, armour regeneration या सुपर ड्यूरेबिलिटी होल्ड करता है, जो सुपरमैन के लेजर्स या सुपर हिट्स को टैकल कर गया। या फिर मैन ऑफ स्टील सुपरमैन एक पावर हाउस है जिसके सामने स्टेपनवुल्फ एक माचिस का डिब्बा लगा, जिसके आर्मर तक को सुपरमैन अपने लेजर्स से डिस्ट्रॉय कर चुका था, या उसका एक पंच या फ्रीज ब्रेथ उसके एक्स को ही डस्ट में बदल देता है। वहीं सुपरमैन एक न्यूक्लियर बॉम्ब के रेडिएशन और हीट को लेकर कुछ ही देर में ठीक हो गया और इसके बड़े से बड़े घाव सनलाइट के अंदर आते ही ठीक होती है, या वो इसके थ्रू और भी ज़्यादा पावरफुल हो जाता है, या फ्लाइंग एबिलिटी, सुपर स्पीड जैसी एबिलिटी, ये सारी बातें उसे बहुत पावरफुल बनाता है। दूसरी तरफ बात करें इटर्नल्स की तो ये सेलेस्टियल्स के क्रिएशन है जो हज़ारों सालों से अर्थ पर है, जैसे ikaris, phastos, Gilgamesh, Thena, Kingo, Sprite, Sersi, Makkari, Druig और एजैक। जहाँ एजैक इटर्नल्स की लीडर हुआ करती थी जिसके पास हीलिंग पावर्स थी और उसके दम पर वो बड़े से बड़े घाव हील कर देती है। या phastos जो इटर्नल्स का रिसर्चर और साइंटिस्ट है जिसकी नॉलेज ही अर्थ के सारे इन्वेंशंस के लिए जिम्मेदार है, जैसे प्लॉ, मशीन्स, इंजन्स या वेपन्स और यहाँ तक न्यूक्लियर बॉम्ब भी। साथ ही वो बैटल के दौरान वेव्स क्रिएट करके ikaris को रोक देता है या सिचुएशन को एनालाइज करके तुरंत ही वेपन्स मैनिफेस्टेशन करने की कैपेबिलिटी थी। यहाँ तक वो यूनिमाइंड भी क्रिएट कर पाता है ताकि सारे इटर्नल्स एक दूसरे से कनेक्टेड हो जाए। दूसरी तरफ सर्सी जो फिलहाल इटर्नल्स की लीडर है, जिसके पास ट्रांसम्यूटेशन करने की कैपेबिलिटी है, जो एक पुराने चाकू को ही बिल्कुल नया सिस्टमैटिक और क्लासिक लुक में बदल देती है। प्लस एक कंक्रीट को डस्ट में या पूरे बस को ही फूल में बदल देती है और एक डेवियन को पेड़ में बदलकर कंक्रीट में दबा देती है। वहीं जब वो यूनिमाइंड से कनेक्ट हुई तब उसने तैमोद जैसे सेलेस्टियल के इमरजेंस को ही रोक दिया, जिसके लिए एरिशम उसे कैप्चर तक कर लेता है। वेल मक्कारी जो एमसीयू यूनिवर्स की फास्टेस्ट कैरेक्टर है, जिसकी स्पीड और रिफ्लेक्सेस सुपर लेवल की है, जिसने तुरंत ही phastos के कहने पर इमरजेंस कहाँ होने वाला है उसे मिनटों में ढूंढ लिया, कई समंदर पार करके या डेवियंस के सामने से ही। साथ ही इटर्नल्स को रेस्क्यू या आम पब्लिक को बचा चुकी है, या ikaris को पंचेस और हिट्स या फुल स्पीड से एक शॉकवेव तक क्रिएट कर चुकी थी। और ड्रुइग जो एक माइंड मैनिपुलेटर है, जिसकी आंखें ग्लो होते ही बड़े बड़े बैटल्स रुक गए, एक आइलैंड के लोग उसके इशारे पर गन चलाने लगे, या यूनिमाइंड के मिले पावर्स से वो तैमूद को भी कुछ देर तक या गिलगामेश के कहने पर सरसी तक को सुला चुका था। साथ ही गिलगामेश जो पावरफुल पंचेस करके बड़े से बड़े डेवियंस तक को गिरा दे सकता है या उसका एक स्मैश ही नॉकआउट तक कर दे। वहीं उसने थेना जैसे वॉरियर के महाद्वेरी जैसी याददाश्त प्रॉब्लम में भी उसे कंट्रोल किया या हाथों में एक्सोस्केलेटन फॉर्म करके वो उसे एक शील्ड की तरह यूज़ कर पाती है। साथ ही किंगो जो भी कॉस्मिक पावर्स के थ्रू एनर्जी ब्लास्ट कर सकता है, जिसकी फ्रीक्वेंसी तक को वो अपने हाथों में कंट्रोल कर सकता है। प्लस वो ड्यूरेबल है जो ikaris के लेज़र बीम या डिवियंस के हिट से रिकवर हो जाता है। वहीं थेना जो इटर्नल्स की सबसे बेस्ट फाइटर है, जो वेपन्स तक को मैनिफेस्ट कर सकती है, जैसे शील्ड, ट्राइडेंट, नाइफ और super strength and super reflexes होने की वजह से उसके अटैक्स और भी ज़्यादा पावरफुल और फास्ट होते हैं, जिसके पास पाँच हज़ार सालों से भी ज़्यादा की बैटल एक्सपीरियंस तक है। यह स्प्राइट जो इल्यूजन की मास्टर है, जिसने अपने और सरसी के मल्टीपल कॉपीज क्रिएट कर लिए थे, या स्टोरीज तक को विजुअली शो कर सकती है, या किसी की भी तरह हूबहू खुद के ही फॉर्म को चेंज करने के केपेबल है। प्लस ikaris जो भी पावर हाउस है, जिसने थेना जैसे पावरफुल फाइटर या एक स्पीडस्टर मक्कारी और जीनियस phastos तक के गैजेट्स को ओवरपावर कर दिया था। साथ ही वो लेजर्स से डेवियंस तक को चीर के रख देता है या फ्लाइंग कैपेबिलिटी उसे बहुत स्ट्रॉन्ग और ओ पी बनाती है। अब बात करें एवेंजर्स की, तो ये अर्थ के माइटीएस्ट हीरोज़ कहलाते हैं, जिसमें Iron Man, Captain America, Black Widow, Hulk, Hawkeye और थॉर जैसा एक गॉड शामिल भी है यहाँ। और इस ग्रुप को मेनली लीड कैप्टन करता है, जो सत्तर साल बर्फ में सो चुका था। एक सुपर सोल्जर है वो, जहाँ सीरम के कारण उसकी बॉडी सुपर ह्यूमन लेवल की स्ट्रेंथ, ड्यूरेबिलिटी, रिफ्लेक्सेस होल्ड करती है। या वो बेहतरीन फाइटर और one of the best hand to hand combat fighter भी है। प्लस वो म्योलनिर के लिए वर्दी है और उसे यूज़ तक कर पाया। और guns, pistols, rifles, storm breaker, shield की मास्टरी है कैप्टन को। वहीं आयरन मैन का एडवांस सूट उसे फ्लाइंग कैपेबिलिटी, मैक टेन तक की स्पीड में और ढेरों weapons, micro missiles, thruster, foot clamp, shield create करना या जो चाहे वो नैनोटेक की मदद से क्रिएट कर सकता है। वहीं सूट में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस फ्राइडे है, जो किसी के भी फाइटिंग मूव्स को रिकॉर्ड करके उसे बीट कर दे, या उसके सूट इन्फिनिटी स्टोन्स को भी कुछ देर तक कंबाइन करके होल्ड किए हुए थे, जो एम सी यू के सबसे पावरफुल एलिमेंट्स है। साथ ही हॉकाई एक ट्रेन मार्शल आर्टिस्ट है, जो बो एंड एरोस का एक्सपर्ट है, जिसके एरोस, ब्लास्ट, ग्लू या हुक या ग्रेनेड्स या स्मोक बॉम्ब्स जैसे डिफरेंट तरीकों के होते हैं। और हॉकाई का एम लगभग कभी चूका नहीं था। यहाँ तक वो स्वॉर्ड के इस्तेमाल से रॉनिन बनकर हर एक अंडरवर्ल्ड के गैंग की गेम बजा चुका था लगभग। वैसे ही ब्लैक विडो तो एक स्पाई, एक फाइटर जो गन्स और पिस्टल्स की एक्सपर्ट भी है, जो सामने मिले ओपोनेंट्स के वेपन्स तक को यूज़ कर लेती है और स्मोक बॉम्ब्स, टेजर डिस्क या फाइट्स के दौरान बैटन्स उसे और भी स्ट्रॉन्ग बनाते हैं। ऐसे ही ब्रूस बैनर हल्क एक समझदार हरा पहाड़ है जो सुपर विलन से लड़ता है, जिसके पंच में एक लेविथान को गिराने की सुपर स्ट्रेंथ है। प्लस ये लॉन्ग जंप्स करके भी हिट्स और स्मैश करता है और उसकी बॉडी बहुत ड्यूरेबल है, जो म्योलनिर के हिट से लेकर थॉर के थंडर पंचेस को भी झेल गया। यह स्मार्ट हल्क तो ब्रेन और स्ट्रेंथ का कॉम्बिनेशन है, जिसने इन्फिनिटी गॉन्टलेट को वील्ड करके स्नैप तक कर डाला। दूसरी तरफ God of Thunder Thor strength, durability, reflexes, speed सभी सुपर लेवल्स की होल्ड करता है, जो पंद्रह सौ साल से भी ज़्यादा की लाइफ एक्सपीरियंस और कई बैटल्स लड़ चुका है, जिसका म्योलनिर एथर को और स्टॉर्म ब्रेकर इन्फिनिटी गॉन्टलेट के पावर ब्लास्ट को ही रोक देता है। और बिना वेपन्स के भी थॉर थॉर है, जो तब भी लाइटनिंग और अपनी कॉम्बैट स्किल से ओपोनेंट को बीट कर दे, या पावर स्टोन के टच प्लस एक न्यूट्रॉन स्टार के हिट को सर्वाइव किया है थॉर ने। तो अब बात करते हैं रिजल्ट्स की। तो देखिए, इटर्नल्स गॉड लाइक कैरेक्टर्स है और अरिशम जैसे सेलेस्टियल की क्रिएशन है, जिन्होंने अपने हाथों में एक गैलेक्सी तक को होल्ड किया। प्लस इटर्नल्स अपनी पहली ही मूवी में तामूज जैसे सेलेस्टियल की इमरजेंस को रोक देते हैं। वहीं मक्कारी थोड़ी बहुत फाइटिंग ikaris के अगेंस्ट दिखा पाई, मगर फ्लैश थोड़ी भी स्किल्स नहीं दिखा पाता। प्लस ikaris स्ट्रॉन्ग है मगर उतना नहीं कि वो विप्स को ही इजीली डिस्ट्रॉय कर पाया। मगर सुपरमैन सन से ही पावर्स लेता है बजाय ikaris की तरह सन में घुसकर डिस्ट्रॉय होने के। प्लस क्रिप्टोनाइट अटैक से बच गया। वंडर वुमन को कोई याददाश्त की प्रॉब्लम नहीं है, वो अपने टीममेट्स को जानती है, डेमी गॉड है ज़बरदस्त बैटल के साथ जो थेना को भी ओवर पावर कर दे। एट लास्ट मैं यही कहूँगा कि हाँ, इटर्नल्स बहुत ज़्यादा पावरफुल है बेशक, लेकिन जस्टिस लीग की फीट्स फिलहाल तक मूवीज़ में ज़्यादा दिखी है। वहीं एवेंजर्स थैनोस जैसे इटर्नल और डेवियंस को ही बीट कर चुके हैं और एवेंजर्स के हर एक कैरेक्टर बहुत ज़्यादा इवॉल्व हो चुके हैं क्योंकि उनके पास ज़्यादा मूवीज़ थी और ज़्यादा मूवीज़ मतलब ज़्यादा स्टोरी शोइंग। लेकिन कैप्टन म्योलनिर के साथ वंडर वुमन के अगेंस्ट भारी ही पड़ जाए या आयरन मैन का आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और नैनोटेक सूट बैटमैन के ऊपर नो डाउट एक एज रखता है। मगर जस्टिस लीग के पास फ्लैश है जो टाइम ट्रेवल कर सकता है या टाइम को रिवाइव ही कर दे। लेकिन इटर्नल्स एवेंजर्स से भी पहले अर्थ में आए, मगर at last I think Avengers और जस्टिस लीग मिलकर ही इटर्नल्स को बीट कर पाएंगे, मगर अकेले ये काफ़ी मुश्किल है। तो मेरे हिसाब से इटर्नल्स इन दोनों से पावरफुल है, लेकिन एवेंजर्स का जस्टिस लीग के ऊपर एक एज रहेगा और फ्लैश का पूरी एवेंजर्स के ऊपर ही एक एज रहेगा। तो गाइस ये थी video Avengers versus Justice League versus Eternals की वीडियो। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करें, साथ ही कमेंट करके बताएं आपको ये वीडियो कैसी लगी और आपके हिसाब से कौन ज़्यादा पावरफुल है इन तीनों में से और कौन फेवरेट है आपका इन तीनों में से, ये भी हमें बताएं कमेंट करके। और ऐसे ऑसम और इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। तो गाइस मिलते हैं बहुत जल्द अगली वीडियो में। This is your captain signing off, take care, bye bye.